नमस्कार दोस्तों, afghanistan cricket बोर्ड की तरफ से एक बड़ी खबर आ रही है और ये बड़ी खबर ये है कि उनके स्टार स्पिनर Rashid Khan sri Lanka दौरे के पहले दो ओडीआई मैचेस के लिए अवेलेबल नहीं होंगे और वो इसलिए अवेलेबल नहीं होंगे क्योंकि उनको लोअर बैक इंजरी हो चुकी है, यानी कमर में चोट लग चुकी है। आपको बता दें कि afghanistan इस sri lanka दौरे पे तीन ओडीआई मैचेस की सीरीज खेलेगा और ये तीनों मैचेस हम्बनटोटा के महिंदा राजपक्षे इंटरनेशनल स्टेडियम में खेले जाएंगे और ये सीरीज दो जून से शुरू हो रही है। अब आपको आगे बताते हैं कि हुआ क्या है। आगे अपडेट्स ये आ रही कि ये भले ही Rashid Khan पहले दो मैचेस के लिए अवेलेबल ना हो, लेकिन तीसरे मैच में जरूर अवेलेबल हो सकते हैं। उनके टीम फिजियो ने कहा है कि अभी असेसमेंट चल रहा है वहां पर Rashid Khan का और लग रहा है कि पहले दो मैचेस में अवेलेबल नहीं होंगे, लेकिन सात जून को होने वाले तीसरे मैच में वो जरूर अवेलेबल हो सकते हैं। आपको बता दें कि sri lanka के लिए ये दौरा बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि sri lanka की प्रिपरेशन afghanistan के साथ खेल के अच्छी हो जाएगी वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स खेलने से पहले। और afghanistan की बात करें तो afghanistan इस sri lanka दौरे के बाद बांग्लादेश रवाना होगी, जहां पर वो एक सारे फॉर्मेट की सीरीज खेलेगी जो कि टेस्ट मैच से शुरू होगा। हशमतुल्लाह शाहिदी जो कि afghanistan के कप्तान होने वाले हैं इस सीरीज में, उनकी उम्मीदें दूसरे स्पिनर्स से अब बढ़ गई होगी क्योंकि स्पिनर्स का ट्रैक होता है sri lanka. और दूसरे स्पिनर्स की अगर बात करें तो मुजीबुर रहमान, नूर अहमद और मोहम्मद नबी का एक बहुत बड़ा असला और बहुत ताकतवर असला लेके चल रहे हशमतुल्लाह शाहिदी sri lanka की ओर। अगर Rashid Khan अवेलेबल नहीं होते तो ज्यादा उतनी तकलीफ नहीं होगी क्योंकि ये भी तीनों बहुत ही बढ़िया स्पिनर्स है और नूर अहमद अपना कमाल दिखा चुके हैं ipl में। कमेंट्स में बताएं दोस्तों, आपको क्या लगता है कि Rashid Khan के ना होने से कितना इफेक्ट पड़ेगा afghanistan के ऊपर और कितनी दिक्कतें हो सकती है afghanistan को इस सीरीज में Rashid Khan का ना होने से, क्योंकि वो स्पिन ही नहीं बैटिंग भी देते हैं। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसे अपडेट्स के लिए देखते रहिए Toofan Sports, खेलो तूफान से।